हाँ जी मेरी यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है आप सब? क्या है होप एकदम मजे में हो गए आप सब। आप सोच रहे होगे आज आपको डोर क्यों दिखा रहा हूँ, तो इसके पीछे भी एक रीजन है। अभी तक हम लोग डोर को अनलॉक कैसे करते हैं, की होती है बेसिकली, की होल के अंदर डालते हैं और डोर जो है वो ओपन हो जाता है। बट आज आपके लिए लेके आया हूँ brand new Bosma Aegis smart door lock. इसकी मदद से आपका जो डोर है ऑटोमेटिकली लॉक एंड अनलॉक होगा। वॉइस कमांड के साथ भी, मोबाइल से भी ऑपरेट कर सकते हो और पूरी दुनिया में आप कहीं भी बैठे हो किसी को भी एक्सेस दे सकते हो। बहुत ही अमेजिंग प्रोडक्ट है। अब सारी चीजें मैंने स्मार्ट बना दी हैं अपने स्टूडियो की, छोटा सा रूम है बट हर एक प्रोडक्ट जो है यहाँ पे स्मार्ट है। सिर्फ डोर लॉक रह गए थे और बॉसमा ने ये जब रिव्यू यूनिट भेजी तो उसकी कसर भी निकल गई। अब यहाँ पे सबसे पहले बॉक्स की अगर बात करें तो ये है हमारा डोर लॉक और ये बैक साइड पे लगेगा आपके लॉक में। किस तरीके से इंस्टॉलेशन होगी वो सारी चीजें दिखाऊंगा। तो सबसे पहले आप बॉक्स खोलते हैं क्योंकि बॉक्स में इसके अलावा कुछ भी नहीं है। Features वगैरह बताए हुए हैं वो मैं खुद ही आपको समझा दूंगा सारी चीजें। तो ओपन करते हैं, वन टू थ्री। सबसे ऊपर है इंस्टॉलेशन इंस्ट्रक्शंस, किस तरीके से आपको इंस्टॉल करना है वो सारे स्टेप्स यहाँ पे इन्होंने बताए हुए हैं। उसके अलावा ये है हमारा मेन प्रोडक्ट, ये है हमारा डोर लॉक। बॉसमा की ब्रांडिंग ऊपर भी साइड पे भी कुछ इस तरीके से घूमेगा और ये है बटन, जब आप इस पर टैप करोगे तो यहीं से लॉक अनलॉक होगा अगर आप फिजिकली करना चाहते हो, वरना तो ऑटोमेटिकली ये कर ही देगा। बैक साइड में इंस्टॉलेशन के लिए आपको ये जो दो चीज़ें मिल रही हैं, लैच जिसको आप बोल सकते हो, लैच को आपको ओपन करना है, यहाँ से इसको उठा लेना है इस तरीके से। ये आपके डोर में फिट होगा और उसके ऊपर ये चीज़ इस तरीके से जाएगी। तो इंस्टॉलेशन आपको दिखाता हूँ। बेसिकली ये जो है ये है हमारा डोर लॉक और इसके अंदर ही जाएंगी बैटरीज, चार सेल पड़ेंगे इसके अंदर और उसके साथ ही है वाईफाई गेटवे जो इस डोर लॉक को कनेक्ट करेगा वाईफाई से। ये जो डोर लॉक है, अगर आप इसकी स्मार्ट फंक्शनैलिटी चाहते हो तो आपको सारा टाइम वाईफाई से इसको कनेक्ट रखना होगा। और ये है उसके लिए बॉसमा का ही वाईफाई गेटवे। इसको सारा टाइम हमें पावर देनी होगी, तो बिल्कुल मेरे गेट के पास एक पावर प्लग है जहां पे कनेक्टेड रहेगा। ये सारी चीजें आज आपको दिखाने वाला हूँ। पहले बॉक्स का कंटेंट दिखा दूं। बैटरीज इंक्लूडेड हैं, तीन लॉक अडेप्टर्स और उसके अलावा यहाँ पे कुछ भी नहीं है। तो अब इंस्टॉल करते हैं अपने लॉक को। इंस्टॉलेशन स्टार्ट करते हैं। जो ऊपर की साइड वाला लॉक है हमें इसे चेंज करना है, नीचे वाले को हमें नहीं छेड़ना है। आप की भी यूज कर सकते हो, फिजिकल की जो है आपकी उसको भी यूज कर सकते हो अगर आपके पास smart lock नहीं चल रहा है तो। दोनों ऑप्शंस हैं आपके पास। तो यहाँ पे हमें सबसे पहला स्टेप जो करना है वो है कि हमें जो ब्लू टेप मिली है, टेप से सील कर देना है फ्रंट लॉक को। टेप इसलिए लगानी है क्योंकि जब हम अनस्क्रू करेंगे पीछे से तो ये वाला जो पोर्शन है निकल के गिरे ना, ये अपनी जगह पे रहे। इसके बाद अब जो दो स्क्रूज हैं बैक में, इनको अनस्क्रू करना है आपको। और अब यहाँ पे जो बैक प्लेट है उसको कनेक्ट कर देना है। सिंपल सा स्टेप है, बहुत ही इजी स्टेप है ये वाला। बैक प्लेट को कनेक्ट करने के बाद आपको तीन डिफरेंट तरीके के लॉक अडेप्टर्स मिलते हैं। जिस भी तरीके का आपको लॉक होगा उनमें से एक आपको पिक कर लेना है। अडेप्टर लगाने के बाद आपको जो दोनों लैचेस हैं इनको ओपन करना है और अडेप्टर के साथ पेयर कर लेना है। और यहाँ पे बहुत ही ईजी सा स्टेप है, आपको बस ऊपर लगाना है, लैचेस को क्लोज कर देना है और जो आपका Smart Door Lock है वो इंस्टॉल हो गया है। इसके बाद आपको फ्रंट में से ओपन करना है और डाल देनी है चारों बैटरीज। बैटरीज आपको बॉक्स के अंदर ही मिल जाएंगी, तो ये एक अच्छी चीज है। और इसके बाद अब इसको ऐप से कनेक्ट कर लेते हैं और उसके लिए पहले जो वाईफाई अडेप्टर हमें मिला है उसको पावर प्लग से कनेक्ट कर देना है। और अब नेक्स्ट स्टेप आपको ऐप में दिखाता हूं। और अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन बेल को दबाओ और ऑल ऑप्शन जरूर पिक कर लेना नोटिफिकेशन बेल को दबाने के बाद, ताकि जैसे ही आए मेरी नई वीडियो आप तक आ जाए उसका नोटिफिकेशन। और अगर Instagram पे फॉलो नहीं कर रहे हो तो जरूर फॉलो करो, मेरी आईडी है I am happy Aujla. और अगर आप Instagram के ऊपर फॉलो करते हो तो किसी एक सब्सक्राइबर को मेरी हर वीडियो में मैं शाउट आउट देता हूँ जिसने भी मुझे फॉलो किया हुआ होता है। जल्दी से फॉलो करो अगर अभी तक नहीं किया, और नेक्स्ट वीडियो में आप में से ही किसी एक को शाउट आउट मिलने वाला है। और अब कंटिन्यू करते हैं वीडियो। तो आपने अनबॉक्सिंग और इंस्टॉलेशन दोनों देख ली है। एक छोटा सा पॉइंट मैंने मिस कर दिया, वो बता देता हूं आपको। जब भी आप ये वाला लॉक इंस्टॉल करोगे तो आपको एक चीज हमेशा ध्यान में रखनी है, अगर आपका लॉक जो है वो लेफ्ट साइड में है तो पहले आपको एंटी क्लॉकवाइज अपने लॉक को घुमा लेना है और उसके बाद लैचेस को कनेक्ट करना है प्लेट के साथ। और अगर आपका लॉक राइट साइड में है तो आपको पहले क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अपने smart lock को घुमा लेना है और उसके बाद प्लेट से कनेक्ट करना है और फिर जाके क्लोज होंगी आपकी लैचेस। अगर आप ये वाला मोशन नहीं करोगे तो जो आपका Smart Door Lock है वो कनेक्ट नहीं होगा प्लेट के साथ। एक बार जब आपने कनेक्ट कर लिया उसके बाद आपको जो आपका वाईफाई अडेप्टर है वो कनेक्ट कर देना है और उसके बाद आपको डाउनलोड करनी है एक ऐप जो कि बॉस्मा की अपनी ऐप है। ऐप स्टोर और प्ले स्टोर दोनों पे अवेलेबल है। अब मैं अपना स्क्रीन शेयर ऑन कर लेता हूँ और यहाँ पे ऐड डिवाइस का ऑप्शन आ रहा है, इसके ऊपर हम लोग क्लिक करते हैं। यहाँ पे ये पूछा है कि कौन सा वाला है आपका, तो आपको एजिस नीचे दिख रहा होगा, इसके ऊपर मुझे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे हमें क्लिक कर देना है और अब डिवाइस जो है उसका सर्च जारी हो चुका है और डिवाइस जो है वो सक्सेसफुली अटैच हो चुका है मेरी ऐप के साथ। अब यहाँ पे कैलिब्रेट के लिए बोल रहा है तो कैलिब्रेट डेफिनेटली कर लेते हैं और डिवाइस का नेम चेंज कर देते हैं। तो इसका नाम मैं रख लेता हूँ ऑफिस डोर और अब कैलिब्रेट पे क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पे दो ऑप्शन है कि आपका जो डोर लॉक है वो लेफ्ट साइड में है या राइट साइड में है। तो मेरा राइट साइड में है, राइट मैंने यहाँ पे पिक किया हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। दरवाजा पूरी तरीके से बंद है, continue to the next step. Okay, तो अभी मुझे उठ के जो डोर है उसको अनलॉक करना पड़ेगा मैनुअली। अब मैंने जो लॉक है उसको मैनुअली अनलॉक कर दिया है, जो हमारा Smart Door Lock है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, इसके बाद ऑप्शन देखते हैं। ओके, तो अभी मुझे डोर ओपन करना है, तो काफी सारे स्टेप है। अब डोर को भी ओपन कर लेता हूं। तो कैलिब्रेशन जो है वो कंप्लीट हो गई है। कैलिब्रेशन में पहले आपको अनलॉक करना है, उस डोर को ओपन करना है। जब आपने एक बार ओपन कर लिया उसके बाद आपको डोर को पूरा 60 डिग्रीज पे ओपन करना है, कुछ देर के लिए वहां पे रखना है और उसके बाद अनलॉक कर देना है और मैनुअली लॉक कर देना है अपने Smart Door Lock को। और उसके बाद एक बार फिर से अनलॉक करना है और फिर उसके बाद जो स्टेप है वो अभी आप लोग स्क्रीन के ऊपर देख रहे हो। उसके बाद हमें सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पे जो वाईफाई अडेप्टर हमने लगाया था गेटवे, आप यहाँ पे देख सकते हो, ये पेयर कर देगा दोनों को एक साथ। अब यहाँ पे वाईफाई से कनेक्ट करने के लिए अपने डोर लॉक को पहले मुझे जो बटन है वाईफाई के ऊपर एक बटन मिलता है उसको दबा कर रखना है और उसके बाद जो बटन है हमारे डोर लॉक का उसको दबा के रखना है। तो प्रोसेस जो है थोड़ी सी लंबी है और मैं आपको साथ साथ में बताते जा रहा हूँ, आप लोग स्क्रीन पे इंस्ट्रक्शंस भी देख रहे हो। और अब जो अपनी पेयरिंग है डिवाइस की वाईफाई गेटवे के साथ वो कनेक्ट हो चुकी है और अब वाईफाई से पेयर कर लेते हैं इस डिवाइस को। तो थोड़ा सा लेंथी प्रोसीजर है, इसीलिए मैं वीडियो में सारी चीज़ें दिखा रहा हूँ। वीडियो शायद थोड़ी सी लंबी हो जाए बट काफ़ी ज़्यादा हेल्प रहेगी। तो नेटवर्क कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर चले जाते हैं। 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वाला नेटवर्क ये सपोर्ट करता है, 5 गीगाहर्ट्ज़ नहीं, ये मुझे भी अभी ही पता चला है। और 2G से कनेक्ट कर लेते हैं इसको। और अब वाईफाई से कनेक्ट हो चुका है मेरा डोर लॉक और अब सारा जो सेटअप है वो कंप्लीट हो गया है। ऐप के अंदर भी आप देख सकते हो, टैप टू लॉक, एक क्लिक करना है, लॉक जो है वो हो जाएगा। तो अब सीधा डोर लॉक के पास ही लेके जाता हूँ और आपको दिखाता हूँ। और अब डोर को अगर अनलॉक करना है तो टैप टू अनलॉक यहाँ पे लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करता हूँ और टोन भी बजती है जब ऑपरेशन खत्म हो जाता है तो उसके बाद टोन भी है एक, आपको पता चल जाता है। पूरा प्रोसेस मैंने आपको दिखाया, अनबॉक्सिंग, सेटअप, इंस्टॉल किस तरीके से करना है, किस तरीके से ऐप के साथ पेयर करना है। अब अगर मैं features की बात करूं तो ऑफिस डोर के अंदर चलते हैं हम लोग और एक बार फिर से मैं क्लियर कर देता हूं आपको, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर मान लीजिए किसी दिन वाईफाई नहीं चल रहा है या फिर आपका जो Smart Door Lock है वो काम नहीं कर रहा है, तो आपकी जो फिजिकल की है वो डेफिनेटली काम करेगी। बाहर की साइड वाला जो लॉक है वो वैसा ही है जैसा पहले था, तो आप उसको एज अ बैकअप यूज कर सकते हो। और अब अगर इसके मैं features की बात करूँ तो सेटिंग्स में चलते हैं। यहाँ पे आप एक्टिविटी हिस्ट्री देख सकते हो कि कितनी बार आपने लॉक किया, कितनी बार अनलॉक किया, सारी चीजें यहाँ पे आती हैं। गेस्ट, अगर आप किसी को एक्सेस देना चाहते हो बिना अपना कोई कोड वगैरह बताए, अगर आपके घर पे कोई आया है, आपने लॉक लगाया हुआ है और आप चाहते हो कि वो अंदर चले जाएं, तो आप यहीं से ऐड कर सकते हो मेंबर को, इनविटेशन भेजकर ईमेल पे आप उनको ऐड कर सकते हो। उनको बस ऐप डाउनलोड करनी है और उनके पास एक्सेस आ जाएगा। और जब भी आप चाहो रिवोक कर सकते हो उनका एक्सेस, तो आपके ऊपर है, आप जितने भी गेस्ट ऐड करना चाहो आप कर सकते हो। एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। कई बार क्या होता है, बाहर होते हो, आपके पेरेंट्स आ जाते हैं, कजन आ जाते हैं कोई, उनको बाहर खड़े होकर वेट करना पड़ता है। तो ऐसा जब Smart Door Lock होगा तो वेट करने की नौबत नहीं आएगी, आप उनको एक्सेस दे सकते हो। उसके अलावा यहाँ पे मेन बटन जो है, जो बीच में बॉस्मा वाला बटन है, जब आप उसको प्रेस करते हो तो वहां से उसकी जो कमांड्स है, जो एक्शंस हैं, आप उनको भी चेंज कर सकते हो। तो डिफॉल्ट मैंने लॉक अनलॉक ही रखा हुआ है क्योंकि बाहर वैसे भी काफी सारे सिक्योरिटी कैमरास हैं तो इसकी इतनी ज्यादा जरूरत नहीं है। ऑटो अनलॉक कैलिब्रेशन हमने कर लिया। ब्रेक इन डिटेक्शन, अगर आपके घर के अंदर कोई आता है तो ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा सेंसर्स की मदद से। यहाँ पे आप सेंसिटिविटी देख सकते हो कि कितनी ज्यादा सेंसिटिविटी के ऊपर ये काम करे। जो वाइब्रेशन है उसके हिसाब से एडजस्ट कर लेगा। अगर कोई डोर वगैरह भी तोड़ने की कोशिश करता है या बहुत जोर जोर से मारता है तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगी मोबाइल के ऊपर। और सबसे अच्छी चीज़ इस डोर लॉक के बारे में, मान लीजिए आप बाहर से आ रहे हो, आपके हाथ में काफ़ी सारा सामान है, जो यूजुअली मेरे साथ होता है क्योंकि बॉक्सेस होते हैं, मुझे बाहर वाली साइड से यहाँ तक लेके आना होता है, दोनों हाथों में बॉक्सेस होते हैं तो फिर नीचे रखने पड़ते हैं, की से अनलॉक करना पड़ता है। बट अब जैसे ही मैं इसके पास आऊँगा ये मेरे मोबाइल को डिटेक्ट कर लेगा वाईफाई से और ऑटोमेटिकली जो डोर है वो अनलॉक हो जाएगा। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है। दूसरा फीचर इसका जो बहुत अच्छा है कि अगर आप मान लीजिए बाहर चले जाते हो और आपका जो डोर है वो अनलॉक ही रह जाता है तो ये ऑटोमेटिकली लॉक भी कर देगा और उसके साथ ही आपको एक मैसेज भी कर देगा। और अगर इन केस आपका जो डोर है वो प्रॉपर तरीके से बंद नहीं होता, शट नहीं किया आपने, तो भी आपको मोबाइल पे नोटिफिकेशन आ जाएगी कि आपका जो, जो डोर है वो प्रॉपर तरीके से लॉक नहीं है। आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन सारा टाइम रहेगी और बार बार ये उसको भेजता रहेगा। तो काफ़ी एक कमाल का प्रोडक्ट है। ऐसा पहली बार मैं कोई कर रहा हूँ, चार साल हो गए हैं अभी टेक यूट्यूबर बने हुए, बट ऐसा कोई भी प्रोडक्ट मैंने चैनल के ऊपर रिव्यू नहीं किया था। पहली बार कोई Smart Door Lock जो है वो मैं यूज़ कर रहा हूँ और आज मैंने भी पहली बार ही इसको सेटअप किया। अगर आप रिव्यू की डिमांड करोगे तो मैं आपके लिए ले आऊंगा, बस आपके कॉमेंट्स का मुझे इंतजार रहेगा। और अगर इसके मैं प्राइस की बात करूं, प्राइस है एक सौ बीस डॉलर प्लस टैक्सेस, तो one thirty dollars, one thirty one dollars के आसपास ये आपको पड़ जाएगा। मेरे हिसाब से तो एक अच्छा प्रोडक्ट है और Smart Door Lock है, तो क्या फायदा अगर यहाँ पे हमें स्मार्ट डिवाइसेस की इंटीग्रेशन ना मिले। Alexa और Google Assistant के साथ आप इसको यूज कर सकते हो। और मैं काफी ज्यादा अभी तक तो इनिशियल इंप्रेशंस शक्ल से ही पता चल रहा होगा कि काफी पसंद आया है मुझे। अब आपके कमेंट्स का मुझे इंतजार रहेगा, तो प्लीज मुझे कमेंट्स में बताओ कैसा लगा आपको ये smart door lock. I don't know ये वीडियो कितनी चलेगी कितनी नहीं, बट मुझे ऐसी चीज़ें करके मज़ा आता है जहाँ पे कुछ नया मुझे अपने चैनल के ऊपर दिखाने को मिले आप सबको। तो अब आप प्लीज़ मुझे बताओ कि ऐसी चीज़ें और देखना चाहते हो या फिर नहीं। मुझे रहेगा आपके कमेंट्स का इंतज़ार। और अब इसी नोट के साथ वीडियो को करता हूँ ख़त्म। मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।